अब ये आपका question है इसमें आपको rough plan बनाके करना from a हमारी कहानी शुरूरती है 20 meters अब 20 meters उपर गए ये लिख ले ना 20 meters अब d 15 ये point आगे आपका d 15 फिर 45 गए आप a से 45 गए हैं तो 20 तो जा चुके हैं आगे और कितना जाएंगे 25 तो ये आपका आगया 25 आप कहां c पे थर्टी चलिए c पे थर्टी ओके अब फिर जाएंगे 60 कितना हुआ भई 45 तो हो गया बचा कितना 15 ये आया 15 आपका और आपको किदर जाना है 20 e फिर कितना बचा 60 से ये 80 20 बचा हो ये 20 बचा और ये आपका आगया point b हो गया clear अब देखो क्या करना है ये end point को आपको join करना है ये आपकी figure बन गई अब आपको इसका क्या निकालना है area तो आप पहले निकालेंगे बी आर ए का area कैसे होगा half b into h यानि 20 into 15 फिर निकालेंगे आप triangle b q c का area half b into h ये कितना हो गया 35 into ये अरे हममें इधर का तो लिखा ही नहीं e point पे है ये 20 e point पे आया ये हममें ये ले लिया 20 इसका area है का half 20 into 20 15 पता नहीं मैं कैसे बोल नहीं next इसका जो था ये गया था हमारे पास c पे था 30 तो इस triangle का area होगा half 35 into 30 ये हमारे पास बना tapisium tapisium में ये दो parallel sides है और ये perpendicular है तो r e p d का area half height 15 plus 25 40 parallel side 20 plus 50 हो गया ये अब ये